वही जोनता टीवी ने कॉंगर्स विधायक किरन चौधरी से भी खास बाच्वित की बजट को लेका किरन चौधरी ने क्या कुछ कहा शलिए वो सुना देते हैं एक बाग विधायक और कॉंगर्स की नेता किरन चौधरी मेरे साथ है मैं आज बजट पेश हुआ है इस बजट को आप कैसे देखते हैं बजट को इक माया जाल के रूप में देखती हूँ है जले भी बनाई होई है पूरी तरह से जैसे आप देखिए स्टेट की डेट लाइबिलिटी जो है वो 2020-2021 के अंदर 1,98,700 करोड जो है ये करजा डेट लाइबिलिटी जो है करजा जो है वो इसके उपर इतना है हमारी जो है ओन रेवन्यू रसीट है 37.61% मतलब जो पैसा हमारे को सरकार से जो कमाई हो रही है वो 37.61% है और जो हम बोर जो कर रहे हैं वो 32.8% है तो आप यह देखे डिफेंस कितना रहा गया अब इतने डिफ्रेंस के अंदर आप पैसा जो है इसका मतलब करजा और लेंगे करजा और आएगा वो करजे पे करजा करजे पे करजा चड़ता रहेगा और ये माया जाल और जो है टीजी से आगे अगर यूवकों को उनको लुभाव ने इस तरह के आपने वाइदे करें जिससे यूवक आपकी तरफ प्रेरित होए आपको वोट दी उनोंने तो ग्यारा हजार रुपे ग्यारा हजार प्रती वो व्यक्ति जो हमारा बेरोजगार है जहां 28% 28% हमारी बेरोजगारी दर है ये सुप्रीम कोट ने कह दिया कि आप सौर रुपे प्रती कुंटल आप दो वो सरकार ने कहा हम दे रहे हैं दे रहे हैं तो वो सरकार की उपलब्दी नहीं है वो तो सुप्रीम कोट के कहने पे कर रहे हैं आपने ये बताना चीए था कि एक इतना एहम परियावरन का मुद चالतीके हैं उसे डबल गाता भी तो साथ में आएगा उसकी बात क्यों ढि कर है आप झाल झाल